नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है आदित्य। आप देख रहे हैं Advocate Aditya यूट्यूब चैनल। चर्चा जजमेंट्स की प्रोग्राम का ये आप दूसरा पार्ट देख रहे हैं। मैं अपने इस प्रोग्राम में आपको High court और सुप्रीम कोर्ट के मैट्रिमोनियल केस से रिलेटेड जजमेंट्स और रूलिंग को बताता हूं, जैसे कि हिंदू मैरिज एक्ट के section 9 की, या फिर मेंटेनेंस केस की, या फिर divorce केस की, या फिर डीवी केस की। तो High court और सुप्रीम कोर्ट जो भी जजमेंट्स देते हैं, जो भी रूलिंग देते हैं, मैं अपने प्रोग्राम में आपको उन्हीं सब के बारे में बताता हूँ। और साथ ही साथ आपको ये जान के काफ़ी ज़्यादा खुशी होगी कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, चूँकि वो जजमेंट्स इंग्लिश में आते हैं तो वो समझ नहीं पाते हैं अच्छी तरह से, तो मैं जजमेंट का ट्रांसलेशन हिंदी में भी उपलब्ध कराता हूं, जो कि आपको मेरी वेबसाइट पे मिल जाएगा और वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से जाके जजमेंट को हिंदी में भी पढ़ सकते हैं, साथ ही साथ इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं और उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। आज जो मैं आपके लिए जजमेंट लेके आया हूं वो हिंदू मैरिज एक्ट के section 9 से रिलेटेड है, जिसे मुंबई High court ने मंजू कमल मेहरा बनाम कमल पुष्कर मेहरा के केस में दिया है। इस मामले को थोड़ा मैं शॉर्ट में बता देता हूं। पति को हिंदू मैरिज एक्ट के section 9 की डिक्री मिल जाती है और साथ ही साथ पत्नी का मेंटेनेंस भी अलाउ हो जाता है। पति को हिंदू मैरिज एक्ट के section 9 की डिक्री मिल गई होती है, उसके बाद भी कोर्ट क्या करता है कि पत्नी को मेंटेनेंस अलाउ कर देता है। उसके बाद पति जो होता है वो मेंटेनेंस को के लिए अपील करता है High court में, और जो पत्नी होती है वो हिंदू मैरिज एक्ट के section 9 के विरुद्ध अपील करती है High court में, यानी दोनों अपील करते हैं। उसके बाद High court दोनों के केसेस को देखता है और एक ही में दोनों का विचारण किया जाता है। High court उसके बाद दोनों केस को अच्छी प्रकार से देखता है, पढ़ता है, समझता है और उसके बाद अपना जजमेंट सुनाता है। और जो पत्नी अपील की होती है हिंदू मैरिज एक्ट के section 9 के विरुद्ध, उसके अपील को High court खारिज कर देता है और पति की section 9 की डिक्री वैसे ही बरकरार रह जाती है। और उसके बाद पत्नी का जो मेंटेनेंस अलाउ हुआ होता है उसे High court खारिज कर देता है और ये कहता है कि पति को जब हिंदू मैरिज एक्ट के section 9 की डिक्री मिल गई है तो ये माना जा सकता है कि पत्नी जो है वो बिना कारण अपने पति से अलग रह रही है, और ऐसी पत्नी जो बिना कारण अपने पति से अलग रह रही है वो मेंटेनेंस पाने की हकदार नहीं होती है। यदि पति को हिंदू मैरिज एक्ट के section 9 की डिक्री मिल जा रही है और उसके बाद भी यदि पत्नी को मेंटेनेंस दिलाया जा रहा है तो यह उचित नहीं होगा, क्योंकि इससे कानून का दुरुपयोग होगा और पत्नियों को अपने पति से अलग रहने का भी मौका मिल जाएगा और साथ ही साथ पति से मेंटेनेंस भी पाने लगेंगी। तो यह चीज़ बिल्कुल गलत होगी। यदि कोई पत्नी बिना कारण पति से अलग रह रही है तो उसे मेंटेनेंस नहीं दिया जाना चाहिए, यही हमारा कानून है। और इस प्रकार से पत्नी के मेंटेनेंस केस को खारिज कर देता है कोर्ट और पत्नी के मेंटेनेंस को बंद कर देता है। तो यहाँ पे हिंदू मैरिज एक्ट के section 9 का बहुत ही ज़्यादा अच्छा उपयोग देखने को मिला है। यदि आपका भी ऐसा कोई सेम मामला है तो इस जजमेंट का उपयोग आप कर सकते हैं। जजमेंट को डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही साथ वहां पे जाके आप इस जजमेंट को हिंदी में पढ़ और समझ सकते हैं और साथ ही साथ डाउनलोड भी कर सकते हैं।